गाइज फाइनली 20.3.26 का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है हमारा K20 Pro के लिए 5 Pro के लिए और बाके दर डिवाइसों के लिए तो इस वीडियो में आपको फिर से एक कम्प्लेट डिटेल दिखाने अला हूँ कि इस MI Room के लेटेस्ट अपडेट के अंदर क्या कुछ आपको न कि इन डिवाइस के लिए इसका अपडेट है रोल आउट हो गया है तो आप इसले डिशाइड कर पाऊगे कि आपको ये अपडेट यूज करना चाहिए या फिर स्कीप करना चाहिए तो वीडियो को फुल एंटक वाच करते रहें और यहां पर हम देखेंगे कि क्या कुछ नया और इंट्रेस्टिंग देखने को मिलता है तो यहां पर आप देख सकतो के डिवाइस को मोडल नेम दिखा रहा है बट आप एक फाइले तुनों में यूज कर सकते हो यह महीं वह 11 का जो वर्जिन है वह है 20.3.26 जो के लेटिस्ट बीडा के उपर है और इंट्रेस्ट 10 है अब बात करते हैं कि इस अपडेटि में नया क्या-क्या देखने को मिलता है हम सिर्वों से उनी जी जो के उपर फोकस करेंगे तो यहां पर यहां यहीं इस ए-ड्वांस फिचर्स आया है जो के सिर्वों से ए-ड्वाइश तको मिलने वाला है तो इसके नभ्सार, आप चाहोँ तो अपने वर्टीकलmidt क्लॉक को हाइड कर सकते हो, या फिर आप इनेवल कर सकते हो, अगे तब जेक्ट सकते हो, जैसे मैंने इनेवल किया, यहां पे सारे हो जो गोर क्लॉक वापस है, जो तेखनेक وہ हमें मिले है, तो इसतरीके से आप इस फ लाओ नहीं आया है जैसा कि लिक लिकल के आ रहा था कि हमारा एनिमेशन बदलने वाला है तो में भी वह हमें MIUI 2L के अंदर देखने को मिलेगा डिस्प्ले के अंदर आते हैं तो यहां पर आपको कासी कमाल का इंट्रेस्टिंग चेंज देखने को मिलता है जो कि First Time MI Room ने प्रोइड किया है इसके लाबा किसी भी रूम ने प्रोइड नहीं किया है वह हमारे Global Dark Mode के अंदर वालपेव का सेशन जो कि सेम है 24 आर्स पे जो डार्क मों सा चेंज होगा यह भी सेम है लेकि नीचे के आप देख सकते हो कि यहाँ इसने कमाल करती है कि आप Global Dark Mode भी प्रोइड किया है और Individual App भी प्रोइड किया है जो कि मैंने चाइना के रूम के रिव्यू में बताया था कि Individual के थुरू आप Force पुलिट Dark Theme को किसी भी Third Party Theme को आप डार्क में चेंज कर सकते हो और पहले यह Global Option था जबकि आप Individual आ चुका है ति आप दोनों को दिया गया है यहने दोनों अपने तरफ से Force करेंगे ताकि आप जो भी Third Party App है जो कि डार्क में चेंज नहीं हो रहा है वो चेंज हो जाए तिह जो फीचर से सिर करनें अपने फोन के अंदर कम को पर आते हैं तो रहन और बाकि अधर को मिलता है और बैटरी स्टाइल देखनी को मिलाता था वो प्राइबिट बियेवियर आइकन देखनी को मिलता है जो कि आपको यहां पे Android 10 के अगर हम जेटिंग्स में आते हैं कुछ इस तरिके से आपको device को reboot करना होगा तब ही जाकर यह features active होगा और आपका बैटी का जो icon है यह change हो जाएगा मोहीं पर अब IQ रोम बढ़ते हैं तो आपको देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर छोटी मोटी चीजे जैसे कि हमारा status पर इस्टार्टिंग पर हलका सा cut देखने को मिलता है मोहीं फूल स्क्रीन मोट पर इगायब था जो कि थोड़ी देर में आ गया यह छोटी सी कमी लगी थी 5 pro के अंदर बट वो ठीक हो गया मोहीं पर अगर हम आते हैं fingerprint के unlocking पर यहाँ पर आपको हलका सा नया animation देखने को मिलता है जो कि कुछ इस तरिके का है जो कि पिछली अपडेट में एड किया गया था तो यह आपको यहाँ पर भी देखने को मिलता है तो सिर्फ वसी के 20 mi90 pro के साथ यह animation दिखाई दे रहा है और बाके जो सबसे लाइट में आप आओगे तो आपको देखने को मिलेगा नियू जेस्टर्स साथ साथ स्कीन सूट एक्स्टेंडेट पावर्ड मेनू एफ वार्निंग अस्मार्ट नेट वर्क और बाके अदर चीज़े जबकि इंड्राइट पाइप आपको यह फीचर्स नहीं जो कि इस तरीके से अब काम करेगा लेकिन आप विनिवल लगना है तो आप विनिवल कर सकते हो simply OS का यह जो फूल बेनिफिट है जो ले सकते हो अच्छे तरीके से काम कर रहा है और कोई overlap टाइप का देखने को नहीं मिला है तो perfectly यहां पर वर्क करता है लेकिन एक और बात यहां पर कमी यह है इस ROM की कि हमें L1 का सपोर्ट प्रवाइट नहीं करता है बाई डिफॉल्ट हमें रूटेड मिलता है M.I.ROM ऑफिसल ही रूटेड है बर जो ज़र डिवाइस L1 को सपोर्ट करते है वहां L3 का सपोर्ट यहां पर देखने को मिलता है I don't know कि कब तक यह फि जो कि बात करें तो इसमें आप वे इनकरीजमेंट नहीं मिलता है वहीं पर हम ग्यार्री की बात करें तो गैर्री में कुछ नए चीज़िया को देखने को मिल जाते है जैसे कि आप अपने वीडियो को कॉमप्रेस कर सकते हो इजिली अपने फॉर्मेट के नुसार और एप के फीचर के साथ जो कि हमें सिर्फ पर से Android 10 में देहनी को मिलता है तो जैसे आप एडिट पर टैप करोगे यहां पर एक नए उप्सन दिखाए देगा जो कि रिमूब वाटरमर्क जिसे टैप करते हैं यह वापस आ जाएगा और डिलीट हो जाएगा और साथ से साथ यहा आपको फुल फीचर्स मिलता है जो कि कोई भी कमी नहीं है और सेम वही चीज़ आपको यहां पर पाई वाले रूम में देहनी को मिलता है बस आप यहां पर वाटरमर्क वगर्या को जो एडिट करके रिमूब नहीं कर सकते है ती एक फीचर से जो Android पाई के उपर हमें मिसिं देखने को मिलता है रही बात कलेंडर तो कलेंडर में नया इनिमेशन एड किया गया है जो कि Android 10 और 9.2 पर भी है लेकिन यहां पर इमाई रूम में आप देख सकते हो दोनों पर चाइना लेंगोजिस हमें देखने को मिल रहा है लेकिन यहां पर जब सलाइट करोगे तो दे देख सकते हो यहां पर वीडियो के फ़र्मिट में आते हैं तो सब्टाइट्र का नया फिचर्स दिया गया है जो कि मुझे 100% यकिन था कि MIRO में दिया जाएगा जबकि EU में रिमूग था तो फिर से फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हो कि सब्टाइटिल का फीचर आ गया है जब भी आप कोई वीडियो रिकॉर्ड करोगे और इंगलिस वाट करोगे तो आपके सब्टाइटिल है जो वीडियो के अंदर आटो है जो एड कर देगा तो यह प्रोपर तरीके से भी काम नहीं करता है तो यहाँ पर 100 टाइम है 50 टाइम आपके लिए वरकिंग रहेगा और 50 टाइम नहीं रहेगा इस पर मैंने एक dedicated औरेडी वीडियो दे दिया था तो आपने अगर watch नहीं क्या है तो watch कर लेना कि किस तरीके से यह काम करता है वहीं पर tab here to note का यह जो font है यह आपका जो bold कर दिया गया है पहले हमें bold देखने को नहीं मिलता था और यहां पर 3D touch के भी font है जो काफे जादा bold किये गए है जो कि कभी slim हमें देखने को मिल जाते थे तो यहां पर भी bold है लेकिन उतना खास नहीं है तो Android 10 पर आपको कुछ extra bold दिखाई देता है वहीं पर आपका net safety बिल्कुली पास मिलता है तो Play Store से कोई भी चीज़े डाउनलोड नहीं होते है आप डाउनलोड करते है तो वेटिंग फॉर WiFi का है जो option आपको देहनी को मिलता है तो इसे fix करने के लिए आपको simply क्या करना है कि अपने WiFi के network के उपर टैप करना है जिस WiFi से आप connected हो उसे आपको साइट से इस तरह के से open करना है यहाँ पर आपको IP सेटिंग दिखाई देगा जिसे आपको static करके save कर देना है जैसे आप यह save करोगे आपके डाउनलोडिंग है जो continue हो जाएगी और आप इस तरह के उसे डाउनलोड कर पागे आप देख से तो काफी इंट्रेस्टिंग टाइप का देखनी को मिल रहा है तो इस features आपको Android 9 और साचा Android 10 के उपर भी देखनी को मिल जाता है जो की काफी कमाल का है तो Unlocking का जो animation है जो की आने वाला था MIUI 12 के साथ वो आपको अभी ही देखनी को मिल जाता है तो काफी इंट्रेस्टिंग चेंज किये गए MI Room की ओर से अपने तरब से जो की मुझे काफी ज़्यादा दमदार लगा अब बात करते हैं हमके supported devices कुन कुन से हैं तो उसके लिए माला आते हैं इसकी site के उपर जहां पर आपको लिस्ट मिल जाता है सबसे पहले Redmi का Note 8 उसके बाद Mi 9 Redmi का 6 Pro जो की port room की रूप में आता है और वेट कर रहे हम Poco F1 का जैसे ही update आता है उसकी वी review आपको मिल जागी Redmi का Note 7 Pro अभी मेरा बाहर गया हुआ है तो lockdown का जैसे 1st गया है इसके वी जैसे में उसे flash करके नहीं दिखा पाया Redmi का Note 10 या फिर CC 9 Pro Redmi का Note 7 Redmi Note 5 यानि 5 Pro क्योंकि globally name इसका Redmi का Note 5 है यहां पर MI Mix 3 MI का Note 3 MI Max 2 MI 2X MI का Mix 2 MI 90 Pro यानि K20 Pro जिसका review में आपको जस्ट दिया MI 8 उसके बाद MI 9 Light या CC 9 MI 9 SE MI 8 Pro MI 8 SE MI 6 MI 9D या K20 MI 9 8 Light और साथ-साथ MI 6X यानि टोटल 22 डिवाइस को यह सपोर्ट करता है तो इन डिवाइस में से कोई साभी एक डिवाइस आपका है तो आप इसली इसे flash कर पागे और ध्यान में आपको यह रखना है कि आपको यहाँ पे L1 का सपोर्ट नहीं मिलने वादा है अगर आपका डिवाइस सपोर्ट करता है तो और अगर आप L1 के सपोर्ट को इगनोर करते हो तो आपको काफी कमाल की और इंट्रेस्टिंग जीन देखनी को मिल दाएंगे इस अपडेट के अंदर जो कि आपके रोम के यूजर एक्स्प्रियेंस को काफी जादा इन्हेंस कर देगा तो आज के लिए इतना ही गाइस वीडियो पसंद आएवाट एक लाइक जरूर करें और इस तरह के मोर पूल वीडियो वाच करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और नोटिकेस को इनिवल करना न भूलें तो मिलते हैं एक्स वीडियो में तब तक लिए बाबाई